हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल द ग्रामर गुरु। आज हम पढ़ेंगे one word substitutions denoting marriage. इससे पहले हम पर्सन के बारे में और उनके प्रोफेशन के बारे में जो वन वर्ड थे वो पढ़ चुके हैं। इसमें हम मैरिज के से संबंधित जो सब्सटीट्यू वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला शब्द लिया है एडल्ट्री। एडल्ट्री क्या होता है? विवाहेतर संबंध, नहीं विवाहेतर अनैतिक संबंध जो होते हैं उसको हम एडल्ट्री बोल रहे हैं। तो एडल्ट्री का शब्द होता है अनैतिक संबंध, यानी व्यभिचार। The practice of having extra marital relation, जो एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशंस होते हैं उन्हें हम बोलते हैं एडल्ट्री या अनैतिक संबंध या व्यभिचार। अगला शब्द है एलिमनी। एलिमनी का जो अर्थ होता है वो होता है गुजारा भत्ता। और गुजारा भत्ता वो महिला जो अपने पति से डाइवोर्स लेती है और डाइवोर्स के बाद जो भत्ता दिया जाता है पति द्वारा उसको हम बोलते हैं एलिमनी। तो एलिमनी क्या होता है? गुजारा भत्ता, भरण पोषण। देखिए, an allowance paid to wife on divorce क्या कहलाता है? एलिमनी। अब आता है बाइगैमी। देखिए बाई का शब्द याद रखिए, ये जो बाई शब्द होता है इसका मतलब होता है दो। क्या मतलब होता है? दो। और गैमी का मतलब विवाह से होता है। अब ये तो, तो बाइगैमी का क्या मतलब हुआ? द्विविवाह। The practice of having two wives और हस्बैंड एट ए टाइम, एक समय पर दो पत्नी या दो पति रखना की जो प्रैक्टिस है, प्रथा है, उसको हम बाइगैमी बोलते हैं। अगर हम सिंगल की बात करेंगे तो सिंगल का शब्द होता है मोनो। क्या होता है? मोनो। मोनो का मतलब सिंगल होता है, एक। तो जिसमें सिंगल पति या सिंगल पत्नी रखता है उसको हम बोलते हैं मोनोगैमी। तो दो शब्द याद हो गए होंगे। अब अगली बात करते हैं। अगला शब्द है सेलिबेसी। सेलिबेसी अब तो होता है कुंवारा रहना, जिंदगी भर कुंवारा रहना। इसका मतलब तो ब्रह्मचर्य। A state of abstention from marriage. Abstention मतलब बचाव, मैरिज से बचना सेलिबेसी कहलाता है, यानी कि ब्रह्मचर्य की अवस्था है। कौन कुविनेज, तो कौन कुविनेज होता है? रखैल। आजकल जो फेमस शब्द है वो है लिव इन रिलेशनशिप। इसका दूसरा जो नाम है वो है लिव इन रिलेशनशिप। ऐसा रिलेशनशिप जिसमें महिला पुरुष एक साथ रहते हैं लेकिन शादी नहीं करते, यानी बिना शादी के एक साथ रहना। तो हमेशा से ही होता रहा है, तो उनको क्या बोलेंगे? कौन को विजय या रखेल प्रथा।
तो क्या है? A man and a woman living without being married, यानी बिना शादी के जब महिला और पुरुष साथ रहते हैं तो उसमें कॉनक्यूबिनेज कहा जाता है। जैसे कॉनक्यूबिनेज जो शब्द है वो मुख्यतः महिला के लिए कहा जाता है, रखेल। अगला है, जैसे एक और भी शब्द है, एक शब्द है इसमें बहुत सुना होगा आपने, कीप शब्द। कीप का मतलब भी रखेल होता है, कीप। अगला बात, अगला शब्द है मिसोगैमिस्ट। देखिए शब्द को विश्लेषण करके देखिए, जो मिसो का मतलब होता है इसका मतलब है घृणा, हेट, और गैमी माने शादी, तो गैमिस्ट शादी करने से, शादी, तो गैमिस्ट का इष्ट जहाँ लगता है वो वहाँ बन जाता है व्यक्ति, वहाँ क्या बन जाता है? व्यक्ति। तो मिसोगैमिस्ट शादी से घृणा करने वाला व्यक्ति, one who hates marriage, misogamist. ठीक, याद हो गया होगा। वन who hates marriage क्या कहलाएगा? मिसोगैमिस्ट। अगले शब्द, अगला शब्द है मैट्रिमनी। तो मैट्रिमोनी क्या होता है? मैट्रिमनी का मतलब आपने अखबारों में सुना होगा, मैट्रिमोनियल, विवाह संबंधी जितना जो आता है वो। तो मैट्रिमनी का मतलब दाम्पत्य अवस्था होती है, यानी कि आप स्टेट ऑफ बीइंग मैरिड, शादी की अवस्था, यानी शादीशुदा जो कहते हैं, शादीशुदा है तो उसको हम मैट्रिमनी बोलेंगे। आगे अभी हमने पढ़ा था ऊपर बायगैमी, अब यहाँ पर क्या है? मोनोगैमी, सिंगल, यानी कि the practice of have of marrying one at a time, यानी एक बार में एक ही पत्नी या पति रखना, वो क्या कहता है? मोनोगैमी। अगला शब्द है पॉलीगैमी और पॉलीएंड्री। देखिए गैमी का मतलब विवाह हो गया और पॉली का मतलब बहु, पॉली का मतलब विवाह हो गया, एंड्री का मतलब हस्बैंड। तो गैमी का मतलब है बहु पत्नी रखना, पॉलीगैमी बहु पत्नी रखना। The practice of marrying more than one wife at a time, एक बार में एक से अधिक पत्नी रखना पॉलीगैमी, और पॉलीएंड्री एक बार में एक से ज़्यादा पति रखना। The practice of marrying more than one husband at a time, जिसको हम जैसे बोलते हैं महाभारत में Draupadi, who had five husband at a time. तो पॉलीएंड्री समझ में आ गया, बहुपतित्व, और पॉलीगैमी सिंगल पत्नी, ये बहुपत्नी। अगला शब्द है स्पिंटर। स्पिंटर वो महिला होती है जो बड़ी उम्र तक कुंवारी रहती है, यानी कि an older woman who is not married, एक उम्र दराज औरत जिसने शादी नहीं की है। आप उम्मीद कर रहे हैं आप इनको याद रखेंगे और आपके भविष्य में ये बहुत काम आएंगे। Thank you, all the best.